हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है gp classes में। यदि फ्रेंड्स आप Rajasthan के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे भूगोल पूछा जाता है तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपवाह तंत्र। तो अपवाह तंत्र होता क्या है, Rajasthan में कौन कौन सा अपवाह तंत्र पाया जाता है और अपवाह तंत्र कितने प्रकार का होता है, जैसे कि आंतरिक अपवाह तंत्र, अरब सागर अपवाह तंत्र या फिर बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर आपको देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि अपवाह तंत्र होता क्या है। यदि हम बात करें अपवाह तंत्र की, तो अपवाह तंत्र की जो सामान्य परिभाषा है, किसी नदी या उसकी सहायक धाराओं द्वारा निर्मित जल प्रवाह व्यवस्था है। यह एक तरह का जाल तंत्र या नेटवर्क है जिसमें नदियां एक दूसरे से मिलकर जल के एक दिशीय प्रवाह का मार्ग बनाती है। किसी नदी में मिलने वाली सारी सहायक नदियां और उस नदी बेसिन के अन्य लक्षण मिलकर उस नदी का अपवाह तंत्र और अपवाह तंत्र को ही प्रवाह तंत्र या इंग्लिश में हम ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। देखिए, यहाँ से जैसे कोई आपका एक पहाड़ है, इन पहाड़ से कोई एक धारा निकल रही है। अब ये धारा जो है आगे बढ़ेगी और दूसरी पहाड़ियों से, छोटी पहाड़ियों से, यहाँ से एक छोटी नदी मिल गई, तो ये आगे जाके एक बड़ी नदी बन जाती है। तो इसी तंत्र को क्या कहते हैं, अपवाह तंत्र कहते हैं। यानी कि नदी और उसकी छोटी नदियों के समूह को अपवाह तंत्र कहते हैं। अब हम बात करते हैं Rajasthan के संदर्भ में। यदि फ्रेंड्स हम बात करें Rajasthan में अपवाह तंत्र की, तो भारत का एकमात्र राज्य जहां तीन प्रकार का अपवाह तंत्र पाया जाता है। यानी कि भारत के जितने भी राज्य हैं उन सभी में सिर्फ Rajasthan एक ऐसा राज्य है जहां पे तीन प्रकार का अपवाह तंत्र पाया जाता है। आंतरिक अपवाह तंत्र, अरब सागरीय अपवाह तंत्र और बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र। ये जो आंतरिक अपवाह तंत्र है ये सिर्फ Rajasthan में पाया जाता है। अब हम बात करते हैं कि आंतरिक अपवाह तंत्र क्या होता है और अरब सागरीय अपवाह तंत्र क्या होता है और बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र क्या होता है, तो हम डिस्कस करते हैं। आंतरिक अपवाह तंत्र वे नदियां जिनका उद्गम स्थल निश्चित होता है परंतु समाप्ति स्थल निश्चित नहीं होता, आंतरिक प्रवाह की नदियां कहलाती है। इसका मतलब ये है कि कोई नदी है जिसका उद्गम स्थल यानी कि कौन सी पहाड़ी से कौन सी जगह से निकल रही है वो तो निश्चित होता है, लेकिन उनका समाप्ति स्थल निश्चित नहीं होता। इसका कारण यह है कि कभी वो नदी जो है ज़्यादा बारिश की वजह से बहुत दूर तक चली जाती है, कभी बीच में ही रुक जाती है। तो ये जो है ये बारिश पे, वर्षा पे डिपेंड करती है आंतरिक अफवाह की नदियाँ। आंतरिक प्रवाह तंत्र केवल Rajasthan में पाया जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आंतरिक प्रवाह तंत्र केवल Rajasthan में पाया जाता है।
Rajasthan में सबसे बड़ा अपवाह तंत्र आंतरिक अपवाह तंत्र है, जो कि कुल अपवाह तंत्र का साठ प्रतिशत है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि यदि आपको चार ऑप्शन दे देंगे कि कौन सा अपवाह तंत्र सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, तो ये आपको परसेंटेज भी ध्यान रखना है कि साठ प्रतिशत जो है वो आंतरिक अपवाह तंत्र है Rajasthan के अंदर, और आंतरिक अपवाह तंत्र सिर्फ Rajasthan में पाया जाता है। आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ कौन कौन सी है ये हम बात करते हैं। घग्गर नदी, कांतली नदी, काकनई नदी, साबी नदी, रूपारेल, रूपनगढ़, मंथा, खंडेला, खारी, ये सब नदियाँ जो है आंतरिक अपवाह तंत्र की नदियाँ हैं। ये घग्गर नदी के बारे में, कांतली नदी के बारे में हम अगले वीडियो में जो है डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब हम डिस्कस करते हैं अरब सागरीय नदी तंत्र। वे नदियाँ जो अपना जल प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अरब सागर में ले जाती हैं, अरब सागरीय नदियाँ कहलाती हैं। आंतरिक अपवाह तंत्र की तो क्या है, बीच में ही रुक जाती है, लेकिन जो नदियाँ अरब सागर तक पहुँचती है वो अरब सागरीय नदी तंत्र के अंदर आती है। Rajasthan के कुल अपवाह क्षेत्र का सोलह प्रतिशत अरब सागरीय नदी तंत्र है। तो Rajasthan में तीन तरह का नदी तंत्र है। एक तो आपका आंतरिक है, आंतरिक अभी हम मैंने बताया था कितना है, साठ प्रतिशत, और अरब सागर है सोलह, और पीछे कितना बचा चौबीस प्रतिशत। तो चौबीस प्रतिशत जो है वो बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र है। तो सबसे छोटा नदी तंत्र कौन सा है, अरब सागरीय नदी तंत्र। अरब सागरीय नदियाँ ज्वार नदमुख, जिसे हम बोलते हैं एस्चुरी, का निर्माण करती हैं, और बंगाल की खाड़ी की नदियाँ जो आगे अभी हम डिस्कस करेंगे वो डेल्टा बनाती हैं। तो दोनों में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। यहाँ से एक क्वेश्चन पुटअप होता है कि अरब सागरीय नदियाँ क्या बनाती हैं, तो ज्वार नदमुख या फिर इसे इंग्लिश में बोलते हैं एस्चुरी। अरब सागरीय नदियाँ और उसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? लूणी नदी, साबरमती, माही नदी और पश्चिमी बनास। एक देखिए, बनास नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र का भाग है, लेकिन पश्चिमी बनास अरब सागरीय नदी तंत्र का भाग है। और लूणी नदी की हम बात करें तो लीलड़ी, मीठड़ी, बांडी, जोजरी, सुकड़ी, जवाई और सागी, ये सब जो है वो लूणी नदी की सहायक नदियां हैं। सहायक नदियां एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, इसलिए आपको जितनी भी मैं नदियां आपको बता रहा हूं उनकी सहायक नदियां आपको याद रखनी हैं। साबरमती की हम बात करें तो हथमती, सई, वैतरक, मानसी और वाकल, ये सब नदियां साबरमती की सहायक नदियां हैं। माही नदी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नदी है, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। सोम, जाखम, लाखन, चंपा, एराव और अनास, ये सब नदियाँ माही नदी की सहायक नदियाँ हैं। और पश्चिमी बनास की एक नदी सीपू जो है आपको नाम रखना है, ये सहायक नदी है। तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया अरब सागरीय नदी तंत्र। अब लास्ट बचा है बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र। तो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।
बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र, वे नदियां जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से अपना जल बंगाल की खाड़ी में ले जाती है, यानी कि जो जिधर नदी अपना जल लेके जाती है वो उसी तंत्र का भाग होती है। जो अरब सागर में लेके जाती है अरब सागर नदी तंत्र, और बंगाल की खाड़ी में जो पानी लेके जाती है वो बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र का भाग हो जाती है। Rajasthan की कुल अपवाह क्षेत्र का चौबीस प्रतिशत बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र है। तो आपको तीनों याद हो गए। आंतरिक अपवाह तंत्र कितना है? साठ प्रतिशत, अरब सागरीय सोलह और बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र चौबीस प्रतिशत है। बंगाल की खाड़ी नदी खाड़ी तंत्र की नदियां जो है वो डेल्टा का निर्माण करती हैं। अभी हमने डिस्कस किया था अरब सागरीय एस्चुरी का निर्माण करती है और ये डेल्टा का निर्माण करती है। बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र की प्रमुख दो नदियां हैं, एक तो चंबल और दूसरी आपकी बाणगंगा। बाणगंगा की कोई सहायक नदी नहीं है, लेकिन चंबल जो नदी है इसकी सहायक नदियां हैं बनास, पार्वती, काली सिंध, कुराल, बामनी और सीप। ये बहुत इंपॉर्टेंट नदियां हैं। और बनास की सहायक नदियां हैं बेड़च, मेनाल, कोठारी, खारी और मोरेल। पार्वती नदी जो है उसकी सहायक नदियां हैं अंधेरी, रातेड़ी, ल्यासी, बेथली, विलास, डूबराज और कुल। तीसरी नदी है काली सिंध और काली सिंध की सहायक नदियां हैं आहू और परवन। कुराल की है मेज, बामनी और सीप की कोई सहायक नदियां नहीं है और ये खुद जो है सब नदियां जो है चंबल नदी की सहायक नदियां हैं। तो बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र जो है उसकी दो नदियां आपको याद रखनी है, चंबल नदी और बाणगंगा। और चंबल की अभी मैंने आपको बताया था, एक बार वापस बता देता हूं ताकि आपको याद हो जाए। बनास, पार्वती, काली सिंध, कुराल, बामनी और सीप, ये सभी नदियां जो है इनमें से जैसे कि बनास नदी है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो इसलिए बनास नदी और उसकी सहायक नदियाँ बेड़च, मेनाल, कोठारी, खारी और मोरेल, ये नदियाँ आपको याद रखनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जो Rajasthan में तीन तरह का नदी तंत्र पाया जाता है वो हमने डिस्कस किया है। एक एक नदी के बारे में हम डिटेल में अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। जितनी भी नदियाँ मैंने आपको बताई है सभी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और कोई भी आपको क्वारी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.